Hi everyone, स्वागत है एक और नए वीडियो पर। सो दोस्तों, आप लोग का बहुत सारा ऐसा कमेंट आ रहा था कि हमें 500 वाटेज का एक ऐसा एम्पलीफायर बताइए ताकि हमें सुपर क्वालिटी निकाल कर दे सके और उसका प्राइस बहुत ही कम होता है कि वो हमारे प्राइस रेंज में आ जाए। तो गाइस यार, आज की इस वीडियो में मैं आप लोग के लिए लेकर आ गया हूँ बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी का, सुपर क्वालिटी का 500 वाटेज का मोनो एम्पलीफायर, जो कि आपके लिए काफ़ी बेहतरीन रहेगा। आप लोग 500 वाटेज के एम्पलीफायर पे दो टॉप इजीली चला लेंगे, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं होगा। तो गाइस यार, आप लोग के लिए वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में उस एम्पलीफायर के बारे में आप लोग को सब कुछ डिटेल बताने वाला हूँ कि वो कौन सा कंपनी का एम्पलीफायर रहेगा, कैसे उस पर ऑपरेटिंग कनेक्शन करना है, ताकि आप लोग को इन फ्यूचर एम्पलीफायर में कोई भी प्रॉब्लम देखने को ना मिले। और उस एम्पलीफायर का इसी वीडियो में प्राइस भी बताएंगे, जो कि आप लोग उसका प्राइस सुनकर बिल्कुल ही चौंकने वाले हैं कि पाँच सौ वाटेज का एम्पलीफायर इतने कम प्राइस रेंज में हमें मिल जाएगा। तो गाइस यार, इसका प्राइस बहुत ही कम है, लेकिन इसका क्वालिटी बहुत ही सुपर वन देखने को मिलेगा। तो गाइस यार, ये एम्पलीफायर काफ़ी आपके लिए बेहतरीन होगा। अगर आप लोग 500 वाटेज का एम्पलीफायर खोज रहे हैं तो आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, बिल्कुल आप लोग को समझ में आ जाएगा कि एम्पलीफायर कैसा है, 500 वाटेज का इतने प्राइस रेंज में ये एम्पलीफायर सही है या नहीं है। नमस्कार दोस्तों, मैं पुष्पेंद्र कुमार, आप देख रहे हैं P S D J vlog number one. अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे भी क्लिक कर लीजिएगा, ताकि ऐसे वीडियो जब भी हम अपलोड करें आपके पास नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए गाइस, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सिंपली गाइस, यहाँ पर हम बात करने वाले हैं Medha DJ plus MOSFET power amplifier के बारे में, जिसका मॉडल नंबर आप लोग को pbt 501 देखने को मिल जाएगा। तो गाइस, ये एम्पलीफायर स्ट्रेंजर के जैसा ही इसका फ्रंट पैनल पे आप लोग को लुक देखने को मिल जाता है। बट गाइस, ये एम्पलीफायर आप लोग को 501 मॉडल नंबर देखने को मिल जाएगा, तो आप लोग ये मत समझिए कि 500 वाटेज का एम्पलीफायर है, ये आप लोग को 700 वाटेज तक इसका पावर आप लोग को देखने को मिल जाएगा। तो गाइस, इसके बारे में आगे हम बात करेंगे। तो चलिए गाइस, बात करते हैं इस एम्पलीफायर के फ्रंट पैनल पे क्या क्या हमें फीचर और फंक्शन देखने को मिल जाता है। तो गाइस, इसके फ्रंट पैनल पे आप लोग को medha dj plus का ब्रांडिंग और इसका मॉडल नंबर pbt 501 देखने को मिल जाएगा। साथ ही गाइस, इस एम्पलीफायर के अंदर आप लोग को थ्री वे टोन कंट्रोल देखने को मिल जाएगा, जो कि मिड और यहाँ पर बेस और ट्रेबल कंट्रोल के लिए तीन वॉल्यूम नॉब देखने को मिल जाएगा। साथ ही गाइस, यहाँ पर आप लोग को मास्टर कंट्रोल के लिए एक वॉल्यूम नॉब देखने को मिल जाएगा और बहुत सारे यहाँ पर लाइट इंडिकेट देखने को मिल जाएगा, जो कि आउटपुट लेवल को ये बताएगा। गाइस, यहाँ पर आप लोग को हॉर्न और स्पीकर सिलेक्शन के लिए यहाँ पर एक स्विच देखने को मिल जाएगा रेड कलर का। अगर आप लोग इस स्विच को प्रेस कीजिएगा तो आपका स्पीकर चलेगा। अगर आप लोग इस स्विच को पुनः प्रेस करके बाहर निकलिएगा तो वहाँ पे आपका हॉर्न बिल्कुल ही चलेगा। गाइस, यहाँ पर आप लोग को ओवरलोड और पावर और टेम्परेचर का यहाँ पर आप लोग को देखने को मिल जाएगा तीन बत्ती। जैसे ही इस एम्पलीफायर में पावर दीजिएगा तो आप लोग का रेड कलर का बत्ती जलेगा। अगर इस एम्पलीफायर में कोई फॉल्ट टेम्परेचर होता है तो वहाँ पे ग्रीन कलर का बत्ती जलेगा। अगर आपका एम्पलीफायर कभी ओवरलोड में जाता है तो यहाँ पर येलो कलर का बत्ती जलेगा। बात करेंगे इस एम्पलीफायर के बैक पैनल के बारे में, तो इसका बैक पैनल कुछ इस टाइप से देखने को मिल जाएगा।
जो कि बैक पैनल पे आप लोग को बहुत ही बड़ा सा एक फैन देखने को मिल जाएगा, जो कि इस एम्पलीफायर को ज़्यादातर कूलिंग करता रहेगा ताकि आपका एम्पलीफायर कभी हीट ना हो। गाइस यहाँ पर आप लोग को रीसेट का एक बटन देखने को मिल जाएगा, वही जो ओवरलोड जाएगा तो इस रीसेट बटन को प्रेस कीजिएगा तो ओवरलोड खत्म हो जाएगा और आपका एम्पलीफायर इजीली चलेगा। गाइस यहाँ पर आप लोग को ग्राउंड का भी एक स्विच देखने को मिल जाता है। अगर आप लोग इस एम्पलीफायर को लाइव प्रोग्राम में यूज करेंगे तो आप लोग इस स्विच को प्रेस कीजिएगा ग्राउंड का, तो वहाँ पे सीटी का चांस बिल्कुल ही कम हो जाएगा। गाइस यहाँ पर आप लोग को इनपुट करने के लिए यहाँ पर जैक का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और आउटपुट करने के लिए भी यहाँ पर जैक का ही ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। साथ ही गाइस यहाँ पर आप लोग को स्पीकर कनेक्शन के लिए यहाँ पर कॉमन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर टू ओम और फोर ओम का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, एट ओम का ऑप्शन आप लोग को इसमें देखने को नहीं मिलेगा। साथ ही गाइस इस एम्पलीफायर के अंदर आप लोग को एलएमटी का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जो कि वोल्ट वाला आप लोग इस पर ड्राइवर यूनिट चला सकते हैं, जो कि कॉमन सत्तर वोल्ट और सौ वोल्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। चलिए गाइस बात करते हैं इस एम्पलीफायर के पावर आउटपुट के बारे में कि एम्पलीफायर कितना पावर निकाल कर दे देगा। तो गाइस यार इस एम्पलीफायर का पावर आउटपुट आप लोग को 700 वाटेज आरएमएस देखने को मिल जाएगा और इसका मैक्सिमम पावर आप लोग 900-800 वाटेज तक मान के चल सकते हैं। यानी इसका मॉडल नंबर 501 है, तो आप लोग ये नहीं समझना है कि 500 वाटेज का एम्पलीफायर है। ऐसे तो दोस्तों ये 500 वाटेज के एम्पलीफायर से ही बिकता है, लेकिन इसका वाटेज 700 देखने को मिल जाएगा, जो कि स्ट्रेंजर से ये काफ़ी मजबूत एम्पलीफायर है। स्ट्रेंजर के मुकाबले काफ़ी बेहतरीन क्वालिटी का बजता है। बात करेंगे इस एम्पलीफायर के पावर सप्लाई के बारे में, तो इसका पावर सप्लाई आप लोग को एसी 220 वोल्ट से आप लोग को 240 वोल्ट के अंदर देना होगा। इससे ज़्यादा दीजिएगा तो इसके अंदर कोई प्रॉब्लम होने के चांस हो जाएंगे। तो गाइस इजीली ये एम्पलीफायर 220 वोल्ट पे ऑपरेट हो जाएगा। इस एम्पलीफायर का नेट वेट आप लोग को 25 केजी देखने को मिल जाएगा, जो कि स्ट्रेंजर के एम्पलीफायर के मुकाबले काफ़ी इसका ज़्यादा वजन है। यानी स्ट्रेंजर के मुकाबले इसका हर मामले में ज़्यादा आप लोग को देखने को मिल जाएगा, उसके मुकाबले इसका पावर आउटपुट भी और इसका लोड कैलकुलेशन भी ज़्यादा देखने को मिल जाएगा। चलिए गाइस अब हम बात करते हैं इसके लोड कैलकुलेशन के बारे में। तो इसके कैसे लोड कैलकुलेशन इस पे देना है, कितने वाट इसका टॉप इजीली हैंडल कर लेगा ताकि इसमें कोई भी प्रॉब्लम देखने को न मिले। तो गाइस यार बात करेंगे इसके टू ओम ऑपरेटिंग के बारे में। तो गाइस यहाँ पर टू ओम पे आप लोग इसे एम्पलीफायर पे चलाना चाहते हैं तो आप लोग चार चार सौ वाटेज के फोर ओम इम्पिडेंस वाला दो टॉप लेना होगा, जिसका एक टॉप का इम्पिडेंस फोर ओम रहेगा और उसका वाटेज 400 रहेगा। उसके अंदर दो स्पीकर बारह इंची के लगे होंगे और गाइस वहाँ पर एच एफ भी लगा रहेगा। तो टोटल टॉप का वाटेज 400 या 500 वाटेज होना चाहिए। तो इस टाइप के आप लोग दो टॉप को पैरेलल में कनेक्शन कीजिएगा तो फोर ओम से डायरेक्ट हो जाएगा टू ओम और उसका वाटेज आप लोग को चार चार सौ आठ सौ वाटेज या पाँच सौ का लीजिएगा तो एक हज़ार वाटेज हो जाएगा। तो मैक्सिमम इस पर एक हज़ार वाटेज तक लोड डाल सकते हैं, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं होगा। लेकिन आठ सौ तक लेकर चलिएगा तो ये ज़्यादातर बेटर रहेगा और साउंड क्वालिटी भी आप लोग को नंबर वन मिलेगा। तो गाइस यहाँ पर इस टाइप के आप लोग दो टॉप को इजीली इस वाले एम्पलीफायर पे आप लोग को दोनों टॉप का जो रेड वायर है उसको लगा देना है टू ओम पे और जो इसका ब्लैक वायर है उसको बैक पैनल पे लगा देना है कॉमन पे यानी सी ओ एम पे। तो इस टाइप से आप लोग इस वाले एम्पलीफायर पे दो टॉप चला लेंगे, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं होगा। चलिए गाइस अब हम बात करते हैं कि इस पर अगर हम एक टॉप चलाना चाहेंगे तो कितने वाटेज का चलेगा। तो गाइस यहाँ पर एक टॉप चलाना होगा तो आप लोग 800 या 700 वाटेज का इजीली इस पर टॉप चला लेंगे, 1000 वाटेज का भी टॉप चला लेंगे, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं होगा। जिसका इम्पिडेंस आप लोग को फोरम होना चाहिए। 15 इंची का स्पीकर रहेगा जो कि आप लोग साढ़े चार सौ साढ़े चार सौ वाटेज का दो स्पीकर और 80 या 100 वाटेज का एचएफ रहेगा। तो मान के चलिए मैक्सिमम आप लोग इस पर 800 वाटेज से 1000 बीच के आप लोग 15 इंची का एक हेवी क्वालिटी का टॉप चला सकते हैं, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं होगा, जो कि एक ही टॉप चलेगा। तो इसका कनेक्शन रहेगा कि जो उसका रेड वायर रहेगा उसको आप लोग को लगा देना है फोरम पे, और जो इसका ब्लैक रहेगा कॉमन पे यानी COM पे लगा देना है। तो इजीली आप लोग इस वाले एम्पलीफायर पे 1000 से 800 के बीच में एक हेवी वाटेज का एक ही टॉप चला लेंगे। अगर आप लोग को दो टॉप चलाना है तो चार चार सौ वाटेज या पाँच पाँच सौ वाटेज का इजीली 12 इंची का टॉप चला सकते हैं, जो कि काफ़ी बेहतरीन क्वालिटी का चलेगा। चलिए गाइस अब हम बात करते हैं इस एम्पलीफायर के अप्रोक्स प्राइस के बारे में, जो कि आप लोग इस वीडियो को इतना तक देख रहे हैं इसके प्राइस के ही बारे में। तो गाइस यार इस एम्पलीफायर का अप्रोक्स प्राइस आप लोग को तेरह हज़ार से चौदह हज़ार के बीच में कहीं भी मार्केट में देखने को मिल जाएगा। हो सकता है कि इसका प्राइस हर मार्केट में अलग अलग देखने को मिले, दो चार पाँच सौ ऊपर नीचे देखने को मिले, तो आप लोग वहाँ पे अपना मैनेज कीजिएगा। बट गाइस ये एम्पलीफायर आप लोग तेरह हज़ार से चौदह हज़ार के बीच में ऑनलाइन भी बाई कर सकते हैं, जो कि अमेजन से डायरेक्टली इसे बाई कर सकते हैं। इसका लिंक हम अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। आप लोग चाहेंगे तो इसे ऑनलाइन भी अपने घर पर भी इस एम्पलीफायर को मंगवा सकते हैं। लेकिन गाइस आप लोग इसका प्राइस सुनकर बिल्कुल नहीं चौंके होंगे। ये तेरह हज़ार में आप लोग को सात सौ वाटेज का एम्पलीफायर मिल जा रहा है, जो कि काफ़ी बेहतरीन क्वालिटी का है। तो गाइस अगर आप लोग इस सेटअप को लेना चाहते हैं, इस एम्पलीफायर को लेना चाहते हैं, तो इसका लिंक हम अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हैं, जो कि आप लोग ऑनलाइन भी इसे परचेस कर सकते हैं और अपने घर पर ही इसे मंगवा सकते हैं। तो गाइस ये medha dj plus का मॉसफेट एम्पलीफायर काफ़ी बेहतरीन है। बात करेंगे ये स्ट्रेंजर के मुकाबले कितना पावर देगा, तो ये स्ट्रेंजर के मुकाबले काफ़ी ये ज़्यादा पावर देगा, स्ट्रेंजर के मुकाबले ज़्यादा लोड लेगा और काफ़ी इस पर बेहतरीन चलेगा। तो गाइस ये एम्पलीफायर कैसा है आप लोग नीचे कमेंट में जरूर बताइएगा कि एम्पलीफायर इतने प्राइस रेंज में बेस्ट है या नहीं है, स्ट्रेंजर के मुकाबले कैसा बचता है। जो भी भाई लोग अगर इस एम्पलीफायर को यूज किए हैं तो उसका आप लोग नीचे कमेंट में जरूर कमेंट कीजिएगा कि एम्पलीफायर कैसा है। दोस्तों I hope कि वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा, तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। अगर मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे भी क्लिक कर लीजिएगा, ताकि ऐसे ही वीडियो जब भी हम अपलोड करें आपके पास नोटिफिकेशन मिलता रहे। दोस्तों अगर आपके भी मन में साउंड सिस्टम से रिलेटिव कोई भी सवाल है तो आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपका आंसर अगले वीडियो में देने की कोशिश करेंगे। तो चलिए फ्रेंड मिलते हैं किसी नए इंटरेस्टिंग नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।